नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Examination 27 में। आज के सेशन में हम Time and work को कवर करेंगे। लगभग सभी एग्जाम में दोस्तों Time and work से क्वेश्चन बन के आता है। बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक है मैथ्स का। देखिए दोस्तों, MP Police कांस्टेबल के फॉर्म स्टार्ट हो गए हैं। 16 तारीख से फॉर्म स्टार्ट हो गए हैं। इसकी लास्ट डेट 30 तारीख है। अगर आपने अप्लाई नहीं किया है तो जल्दी से अप्लाई कर दीजिए। तो चलिए Time and work के बारे में कुछ महत्वपूर्ण बातें जान लेते हैं। देखिए, ए तथा बी, ए तथा बी दो व्यक्ति हैं। ए एक दिन में, ए एक दिन में 2 किलोमीटर सड़क बनाता है। ए एक दिन में 2 किलोमीटर सड़क बनाता है और बी एक दिन में सिर्फ 1 किलोमीटर ही सड़क बनाता है। तो ए जो है कम टाइम में ज़्यादा काम कर रहा है, यानी कि एक दिन में वो दो सड़क, दो किलोमीटर लंबी सड़क बना रहा है और बी जो है एक दिन में सिर्फ 1 किलोमीटर सड़क बना रहा है, यानी कि कम काम कर रहा है। इससे क्या समझ आता है? इससे यह समझ आता है कि समय कम है, समय कम है तो काम ज़्यादा होगा, अगर समय ज़्यादा है तो काम कम होगा। यानी कि समय और कार्य एक दूसरे के पूरक होते हैं। समय और कार्य एक दूसरे के पूरक होते हैं। समय तथा कार्य एक दूसरे के पूरक होते हैं। चलिए दोस्तों, एग्जाम में इस तरह के भी क्वेश्चन बन-, बनते हैं कि ए की कार्य क्षमता, ए की कार्य क्षमता बी, बी की कार्य क्षमता से दुगनी है, यानी कि बी, बी जो है ए से काम कम करता है। ए दो काम करता है तो बी एक ही काम करता है। तो दोस्तों क्वेश्चन कैसा बनेगा? ए तथा बी की कार्य क्षमता का अनुपात दो अनुपात एक है, तो समय का अनुपात क्या होगा? क्या होगा दोस्तों समय का अनुपात? बिल्कुल विपरीत होगा, यानी कि ए कम समय लेगा और ज़्यादा काम करेगा, क्योंकि ए से दुगना काम कर रहा है वो, और बी कितने समय लेगा? दो लेगा, इसके विपरीत हो जाएगा, एक अनुपात दो हो जाएगा दोस्तों, क्योंकि ए के कार्य करने की गति बी से दुगनी है, इसलिए कम टाइम में अधिक काम करेगा ए और बी अधिक टाइम में कम काम करेगा। Time and work में दोस्तों मुख्य रूप से तीन तरह के क्वेश्चन बनते हैं। व्यक्ति, दिन और कार्य से संबंधित, पु-, दूसरा महिला, पुरुष और बच्चे से संबंधित, और तीसरा Pipe our Tanki.
तो क्वेश्चंस को हल करते हैं और डाउट्स को क्लियर करते जाते हैं। तो चलिए दोस्तों क्वेश्चंस पे चलते हैं। ये देखिए दोस्तों, एक क्वेश्चन है, ए किसी कार्य को दस दिन में समाप्त कर सकता है जबकि बी इसे पंद्रह दिन में समाप्त कर सकता है। दोनों मिलकर इस कार्य को कितने दिन में समाप्त कर सकेंगे? ए किसी कार्य को दस दिन में समाप्त करता है जबकि बी उसी उसे पंद्रह दिन में समाप्त कर सकता है। तो दोनों मिलकर दोनों मिलकर इसे कितने दिन में समाप्त करेंगे ये ज्ञात करना है। तो चलिए हल करते हैं इसे। तो देखिए दोस्तों, ए किसी कार्य को कितने दिन में कर रहा है? दस दिन में करता है। और बी किसी कार्य को पंद्रह दिन में करता है। बी उसी कार्य को पंद्रह दिन में करता है। तो क्या करेंगे दोस्तों, दोनों का एलसीएम ले लेते हैं। दस और पंद्रह का एलसीएम कितना आ जाता है? तीस आ जाएगा। एलसीएम कितना आ जाएगा? तीस आ जाएगा। ये देखिए, दस से तीस में भाग दे दीजिए, कितने बार जाता है? तीन बार जाएगा। और पंद्रह से तीस में कितने बार जाएगा? दो बार जाएगा। ये जो तीस है दोस्तों, ये कुल कार्य कुल कार्य निकल जाता है। एलसीएम बोले तो कुल कार्य, दोनों मिलकर कुल कार्य कितना होगा? तीस है। और ये तीन और दो क्या होंगे दोस्तों? तीन और दो एक दिन के कार्य करने की क्षमता, ए तथा बी की एक दिन की कार्य करने की क्षमता। ए एक दिन में तीन कार्य कर सकता है और बी एक दिन में दो कार्य कर सकता है। तो दोनों मिलकर एक दिन में कितना काम करेंगे? तो जोड़ देते हैं तीन और दो को, पाँच। तो दोनों मिलकर एक दिन में पाँच काम करेंगे, जबकि हमें कुल कार्य कितना दिया है? तीस दिया है। कुल कार्य तीस दिया है। तो दोनों मिलकर पूरे कार्य को कितने दिन में करेंगे? तो ये देखिए, तीस बटे पाँच, पाँच से तीस कितने बार कट गया? छः बार कट गया। तो दोनों मिलकर पूरे कार्य को छः दिन में करेंगे, छः दिन में करेंगे। यहाँ जोड़ा किस लिए? क्योंकि दोनों मिलकर बोला इसलिए जोड़ा, और किसी एक का पूछा होता तो घटाता। तो दोनों मिलकर किसी कार्य को छः दिन में करेंगे। और कौन से ऑप्शन में दिख रहा है? ऑप्शन नंबर बी। चलिए अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। यदि ए तथा बी मिलकर किसी कार्य को पंद्रह दिन में समाप्त करें तथा बी अकेले इस कार्य को बीस दिन में समाप्त करे तो ए अकेले इस कार्य को कितने दिन में समाप्त करेगा? ये देखिए, ए बी मिलकर, ए तथा बी दोनों मिलकर पंद्रह दिन में करते हैं कार्य को, और बी जो है अकेला उसे बीस दिन में करता है। तो हमें पूछा ए अकेला उस कार्य को कितने दिन में समाप्त करेगा। तो चलिए हल करते हैं इसे। देखिए दोस्तों, ए और बी मिलकर कार्य को कितने दिन में कर रहे हैं? पंद्रह दिन में करते हैं। तथा बी अकेला इस कार्य को बीस दिन में करता है और बी अकेला कितने दिन में कर रहा है? बीस दिन में करता है। तो देखिए दोस्तों, पंद्रह और बीस का एलसीएम कितना हो गया? ये आ जाता है साठ। पंद्रह और बीस का एलसीएम साठ आ जाता है। अब देखिए पंद्रह से साठ में भाग दे दीजिए, कितने बार जाएगा? पंद्रह तीन पंद्रह चौके साठ, चार बार जाता है। और बीस का साठ में दीजिए, कितने बार गया? तीन बार गया। तो ये देखिए दोस्तों, ये जो साठ है कुल यूनिट निकल गई, यानी कि ए तथा बी मिलकर कुल कार्य कितना करते हैं? साठ। तथा ए तथा बी, ए और बी का एक दिन का कार्य कितना होगा? चार यूनिट कार्य होगा एक दिन का। चार यूनिट कार्य करेंगे एक दिन में वो। ए और बी दोनों मिलकर एक दिन में चार यूनिट कार्य करते हैं और बी अकेला एक दिन में तीन यूनिट कार्य करता है। तो ए कितने यूनिट कार्य करेगा? ए कितने यूनिट कार्य करेगा? तो घटा दीजिए, चार में से तीन को घटा दीजिए, कितना? एक। एक आ गया, एक। ए अगर एक दिन में एक यूनिट कार्य करेगा तो साठ दिन में कितने यूनिट कार्य करेगा? साठ बटे एक, तो कितना आ जाएगा? साठ आ जाएगा। कौन से ऑप्शन में दिख रहा है साठ? Option number A. ए एक साठ दिन में कार्य समाप्त करेगा। ए अकेला साठ दिन में कार्य समाप्त करेगा। अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। तपस मिहिर से दुगनी गति से कार्य करता है। यदि दोनों मिलकर यदि दोनों मिलकर किसी कार्य को बारह दिन में पूरा करे तो तपस अकेले उसे कितने समय में पूरा कर सकेगा? तपस अकेले उसे कितने समय में पूरा कर सकेगा? बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, चलिए हल करते हैं इसे। तो देखिए दोस्तों, हमें क्या कह रहा है? तपस मिहिर से तपस मिहिर से दुगनी गति से कार्य कर रहा है, यानी कि मिहिर एक कार्य करता है, एक यूनिट कार्य करता है, तो तपस कितने यूनिट कार्य करेगा? दो यूनिट कार्य करेगा। इस क्वेश्चन के बारे में दोस्तों आपको वीडियो के शुरुआत में बताया था मैंने, तो देखते हैं इसे कैसे हल करना है। तो चलिए, तपस मिहिर से दुगनी गति से कार्य करता है तथा दोनों मिलकर किसी कार्य को बारह दिन में करते हैं। कितने दिन में करते हैं? बारह दिन में करते हैं। तो ये दो और एक क्या हो गई दोस्तों?
दो और एक हो गई एक दिन की कार्य क्षमता। तपस एक दिन में दो का यूनिट कार्य करता है और मिहिर एक दिन में एक यूनिट कार्य करता है। तपस एक दिन में दो यूनिट कार्य करता है, मिहिर एक दिन में एक यूनिट कार्य करता है। तो दोनों मिलकर तो दोनों मिलकर एक दिन में कितने यूनिट कार्य करेंगे? दो धन एक, तीन यूनिट कार्य करेंगे। दोनों मिलकर एक दिन में तीन यूनिट कार्य करते हैं तो बारह दिन में कितने यूनिट कार्य करेंगे? बारह गुणी तीन, क्या आ गया दोस्तों? ये आ गया छत्तीस। तो दोनों मिलकर छत्तीस यूनिट कार्य करेंगे। तो ये छत्तीस क्या निकल गई? कुल कार्य क्षमता निकल गई तपस और मिहिर की। कुल कार्य यानी कि कुल कार्य, तपस और मिहिर मिलकर कुल कार्य कितना करेंगे? छत्तीस कार्य करते हैं। तो ये देखिए दोस्तों, एक दिन की कार्य क्षमता कितनी है तपस और मिहिर की? दो और एक। तपस की दो है और मिहिर की एक है। कुल कार्य कितना है? छत्तीस है। तो देखिए दोस्तों, दो से छत्तीस कितने बार कट गया? दो से छत्तीस अठारह बार, और एक से छत्तीस छत्तीस बार चले गया। तो ये निकल के आ गई दोस्तों, कुल दिन निकल के आ गए। तो क्वेश्चन में हमसे पूछा है तपस अकेला कार्य को कितने दिन में समाप्त कर पाएगा? तो तपस कितने दिन में करेगा? अठारह दिन में करेगा। तपस अठारह दिन में कार्य समाप्त करेगा। यहाँ देखिए दोस्तों, इसके पहले वाले क्वेश्चन में हमने क्या किया, हमें अठारह और छत्तीस कुल दिन दिए रहते थे, उनका एलसीएम लेकर हम कुल दिन निकालते थे, टोटल कार्य निकालते थे, सॉरी अठारह और छत्तीस का एलसीएम लेकर टोटल कार्य निकालते थे, फिर अठारह का भाग छत्तीस में देकर एक दिन की कार्य क्षमता निकालते थे। तो यहाँ पे हमें कार्य क्षमता दी हुई है दोनों की एक दिन की, तो हमने क्या किया, कुल दिन निकाल लिए, कुल दिन छत्तीस निकल गए, फिर कार्य क्षमता से भाग दी, भाग दे दिए छत्तीस में, तो टोटल दिन निकल गए। बहुत ही आसान है, समझिएगा दोस्तों। अभी तक आपने लाइक नहीं किया है तो लाइक कर दीजिए, साथ ही सब्सक्राइब भी कर दीजिए। चलिए अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। ए और बी मिलकर किसी कार्य को अठारह दिन में पूरा कर सकते हैं। बी अकेले उसी कार्य को बारह दिन में पूरा कर सकता है। बी अकेला इस कार्य में पूरे चार दिन लगा रहता है। इसके पश्चात ए अकेला उसे पूरे पूरा करने में कितने दिन और लेगा? तो देखिए दोस्तों, ए बी दोनों मिलकर किसी कार्य को कितने दिन में करते हैं? आठ दिन में करते हैं। बी जो है अकेला उस कार्य को बारह दिन में करता है। बी अकेला इस कार्य में चार दिन लगा रहता है। बी अकेला इस कार्य में चार दिन लगा रहता है। इसके पश्चात ए अकेला उसे पूरे पूरा करने में कितने दिन और लेगा?
ए अकेला उसे पूरा करने में कितने दिन और लेगा? तो चलिए हल करते हैं इसे। देखिए दोस्तों, हमें क्या दिया है, ए और बी मिलकर किसी कार्य को आठ दिन में करते हैं। ए धन बी मिलकर किसी कार्य को आठ दिन में करते हैं। कितने दिन में करते हैं? आठ दिन में करते हैं। और बी अकेला, बी अकेला उस कार्य को कितने दिन में करता है? बारह दिन में करता है। तो आठ और बारह का एलसीएम कितना आ गया दोस्तों? ये आ गया चौबीस आ जाता है। ये क्या निकल गया हमारा? कुल कार्य। कुल कार्य कितना निकल गया? चौबीस। अब एक दिन की कार्य क्षमता निकाल लेते हैं। तो आठ को चौबीस से डिवाइड कर दीजिए, कितने बार जाएगा? तीन बार जाएगा। और बारह दूनी चौबीस, ये एक दिन की कार्य क्षमता निकल गई। तो देखिए ए तथा बी दोनों मिलकर एक दिन में तीन यूनिट कार्य करते हैं, बी अकेला एक दिन में दो यूनिट कार्य करता है। तो क्या होगा, ए कितने यूनिट कार्य करेगा? तो घटा दीजिए, तीन में से दो घटा दीजिए, एक आ गया। ए अकेला एक यूनिट कार्य करेगा, एक यूनिट कार्य करेगा। और क्वेश्चन में हमसे कहा गया है बी अकेला इस कार्य में, बी अकेला इस कार्य में पूरे चार दिन लगा रहता है। तो देखिए दोस्तों, बी एक दिन में दो यूनिट कार्य करता है, तो चार दिन में कितने यूनिट कार्य करेगा? आठ यूनिट कार्य करेगा। बी हमसे बोला बी अकेला इस कार्य में पूरे चार दिन लगा रहता है, एक दिन में दो यूनिट कार्य कर रहा है, चार दिन लगा रह रहा है, तो चार दिन में कितने यूनिट कार्य करेगा? आठ यूनिट कार्य करेगा। टोटल कार्य कितना दिया है? चौबीस। तो चौबीस में से आठ यूनिट कार्य तो बी कर लेता है, चौबीस में से आठ यूनिट कार्य बी कर लेता है, तो कितना बचा? सोलह यूनिट कार्य बच जाता है। दोस्तों ए एक दिन में एक यूनिट कार्य कर रहा है, तो सोलह दिन में कितने यूनिट कार्य करेगा? सोलह बटे एक, तो कितना आ गया? सोलह यूनिट। तो ए अकेला उस कार्य को पूरा करने में कितने दिन लेगा? सोलह। ऑप्शन नंबर बी आएगा। चलिए अगला क्वेश्चन ये रहा। एक पुरुष, एक स्त्री और एक लड़का, एक पुरुष, एक पुरुष, एक स्त्री और एक लड़का मिलकर एक काम को तीन दिन में पूरा करते हैं। यदि एक पुरुष अकेला इसे छः दिन में पूरा करे और एक लड़का अकेला इसे अठारह दिन में पूरा करे, तो स्त्री अकेली इसे कितने दिन में पूरा करेगी? क्वेश्चन को एक बार और अच्छे से पढ़िए दोस्तों।
एक पुरुष, एक स्त्री और एक लड़का मिलकर एक काम को तीन दिन में पूरा करते हैं। यदि एक पुरुष अकेला छः दिन में और एक लड़का अकेला इसे अठारह दिन में पूरा करे तो एक स्त्री अकेली इसे कितने दिन में पूरा करेगी? तो चलिए हल करते हैं इसे। तो देखिए दोस्तों, क्वेश्चन क्या बोल रहा है, एक पुरुष, एक स्त्री और एक लड़का, मेल, वुमन और बॉय। एक पुरुष, एक स्त्री और एक लड़का मिलकर काम को कितने दिन में करते हैं? तीन दिन में। तीन दिन में करते हैं। यदि पुरुष अकेला छः दिन में, तो आदमी जो है अकेला कितने दिन में कर रहा है? छः दिन में कर रहा है। और लड़का अकेला, और लड़का अकेला अठारह दिन में पूरा करे तो ये बॉय आ जाएगा, अठारह दिन में पूरा करे। तो देखिए दोस्तों, इन सब का एलसीएम कितना आ जाएगा? तीन, छः और अठारह का एलसीएम कितना आ जाएगा? इनका एलसीएम आ जाता है अठारह। तो ये जो अठारह है ये क्या निकल के आ गया? कुल कार्य निकल के आ गया। तीन से अठारह को डिवाइड कर दीजिए, कितने बार जाएगा? छः बार जाएगा। छः से अठारह कितने बार कटेगा? तीन बार कटेगा। और अठारह से अठारह एक बार कट गया। तो ये क्या निकल गया? एक दिन की कार्य क्षमता, एक दिन की कार्य क्षमता। तीनों मिलकर, पुरुष, महिला और लड़का मिलकर एक दिन में छः यूनिट कार्य करते हैं। आदमी अकेला एक दिन में तीन यूनिट कार्य करता है और जो लड़का है एक दिन में एक यूनिट कार्य करता है। पुरुष, महिला और लड़का मिलकर, तीनों मिलकर एक दिन में कितना कार्य कर रहे हैं? छः यूनिट कार्य कर रहे हैं। ऋण, देखिए दोस्तों, जो पुरुष है एक दिन में कितना यूनिट कार्य कर रहा है? तीन यूनिट कार्य कर रहा है। और जो लड़का है एक दिन में एक यूनिट कार्य कर रहा है। पुरुष आ, ती, पुरुष आ गया, लड़का आ गया, तो बचा ही क्या? महिला बची। तो घटा दीजिए, तीन और एक कितना हो गया? चार। छः में से चार गए, कितने बचे? दो। तो महिला कितना कार्य करेगी एक दिन में? दो यूनिट कार्य करेगी। तो महिला एक दिन में कितने यूनिट कार्य करेगी? दो यूनिट कार्य करेगी। तो टोटल दिन कितने दिए? को टोटल कार्य कितना दिया है? अठारह दिया है। और एक दिन में दो यूनिट कार्य करती है तो टोटल कार्य कितने दिन में करेगी? नौ दिन में करेगी। तो ऑप्शन नंबर ए आ जाएगा।
दोस्तों आगे के पार्ट में गणित के बहुत ही मज़ेदार क्वेश्चन और को देखेंगे। नेक्स्ट वीडियो में दोस्तों Time and work का पार्ट सेकंड पढ़ेंगे। वीडियो को सब्सक्राइब कर दीजिए ताकि आने वाले वीडियो आप तक पहुंच सके। लाइक एंड शेयर ज़रूर कीजिएगा। Thank you for watching.